आज हम बिस्किट से एक ऐसा cake बनाएँगे जो बहुत ही कम मेहनत से परफेक्ट बनके तैयार होते हैं। आज से पहले मैंने काफ़ी बार cake का रेसिपी शेयर किया है, काफ़ी बार बनाया है, लेकिन इससे ज़्यादा आसान cake मुझे कुछ नहीं लगा। तो एक बोल में पाँच रुपए वाला पैकेट की पाँच पैकेट चॉकलेट बिस्किट लिया है, एक चॉकलेट बार ले लिया है। चॉकलेट बार दो से तीन भी लिया जा सकता है। इसमें मिक्सर जार के अंदर हमने डाला है। डालूँगी इसमें स्वाद अनुसार चीनी, करीब छोटे कप का एक कप जितना हमने चीनी डाला है। चॉकलेट बिस्किट खुद भी बहुत मीठे होते हैं तो उस हिसाब से चीनी को डालिएगा। मिक्सर के जार में डाल के ना अच्छे से एक पाउडर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए पाउडर को हमने बोल में निकाल लिया है। अब मिक्सर के जार में एक कप मैदा डाला, एक चुटकी भर हम नमक डालेंगे। डाल दे रही हूँ दही, यहाँ पे पतला वाला दही है, करीब आधा कप जितना है। नॉर्मल खट्टे वाले, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं है। दो अंडा हम डालेंगे। अगर आप बिना अंडे के बनाना चाहते हो तब भी बना सकते हो। बड़े चम्मच के दो चम्मच हमने यहाँ पे रबड़ी डाला है, यहाँ पे फ्रेश क्रीम या फिर मलाई डाल सकते हो। तीन चम्मच हमने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। अब मिक्सर को चलाते हुए हम अच्छे से एक लिक्विड तैयार कर लेंगे। इसमें पानी और ना ही दूध हमने कुछ भी नहीं ऐड किया है, दही और अंडे से ही तैयार हो चुका है। एक कढ़ाई जिसमें रबड़ी हमने बनाया था उसमें ही बिस्किट का पाउडर और जो हमने लिक्विड अभी तैयार कर लिया है मिक्सर के जार में वो डाल दिया है। मिक्सर के जार में जो जितना लिक्विड लगा है उसमें हमने डाला है एक कप जितना पानी, वो पानी डाल दिया है। अब जल्दी से मिक्स्ड करने के लिए यहाँ पे हमने इलेक्ट्रॉनिक हैंड बीटर लिया है। इससे बहुत ही जल्दी में हो जाते हैं, करीब तीन से चार मिनट के अंदर पूरा बैटर अच्छे से स्मूथ सा तैयार होंगे। लेकिन अगर आप हैंड बीटर यूज़ नहीं करना चाहते हो तो ये प्रोसेस को आप हाफ हाफ पोजीशन में डिवाइड करके मिक्सर जार में भी कर सकते हो, यानी कि एक साथ में पूरा बैटर ना जाए तो दो दो भाग में करके कर सकते हो। दस बूंद जितना वनीला एसेंस डाला है अच्छे खुशबू के लिए। दो बड़े चम्मच हमने डाला है कॉफ़ी का। कॉफ़ी का और पाउडर डालते ही इतना ज़्यादा खुशबू आ रहे हैं और ये cake काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। ये कॉफ़ी के पाउडर आप ज़रूर डालिएगा। तो ये देखिए मिक्स्ड करना बहुत अच्छे से हो चुके हैं, कितना अच्छे से बबल्स आ रहे हैं आप देख रहे हो। cake में इम्पॉर्टेंट है इसका थिकनेस कितना रखना है। अभी जैसे आप देख सकते हो इतना पतला हमें करना है। तो चलिए एक कढ़ाई लिया है, इसमें हमने नमक डाला है काफ़ी सारा। अब इसे ढक्कन लगा के प्री हीट होने के लिए छोड़ देंगे। बिल्कुल हाई फ्लेम में रखा है करीब पाँच से सात मिनट के लिए। तो वो गर्म होने देंगे। जैसे ही गर्म हो जाए इस टाइम एक चम्मच भर के बेकिंग पाउडर, दो पैकेट हमने डाला है इनो का। अगर बेकिंग पाउडर नहीं डालना चाहते हो तो आप तीन पैकेट का इनो का डाल सकते हो।
तो ये सारे कुछ डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें जो दही है ना वो मदद करेंगे इस इनो को और ज़्यादा फूलने में। अभी देखिए थोड़ी देर हम और बीट करेंगे तो बीट करते ही आप बैटर को आप ध्यान से देखिए कि ये कितना फूलते हुए टेक्सचर आ रहे हैं, कितना ज़्यादा फ्लफ़ी है और ये कितना ज़्यादा हल्का बैटर अब तैयार हो रहे हैं। तो कुछ देर इसी तरीके से ना चारों तरफ से हम अच्छे से बीट कर लेंगे। ये तैयार हो चुके हैं। तो आज हम cake बनाएंगे इस तरीके से मिट्टी के बर्तन में। इस तरीके से मिट्टी के बर्तन बनाने से ना अलग से कोई भी बटर पेपर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और इसमें जो मिट्टी के सौंधापन आते हैं ना वो बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरीके से पूरा बैटर को हमने डाला है। एक बार स्पून से अच्छे से मिक्स्ड कर देंगे, इससे फिनिशिंग अच्छा आता है। हल्के से टैप करेंगे तो हमने टैप कर लिया है, इससे ना अंदर से भी फिनिशिंग बराबर आते हैं। करीब पाँच मिनट जितना हो चुके हैं, ये एकदम अच्छे से हीट हो चुके हैं। तो ये नमक ना हम एकदम प्लेन कर देंगे। अब इस नमक के ऊपर इस मटके को बिठा देंगे। मैंने यहाँ पे मटका लिया है, आप यहाँ पे स्टील, एल्युमिनियम किसी भी बर्तन आप यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए नमक इस मटके को हीट पहुँचाएंगे। ढक्कन से बंद कर दिया है। फ्लेम को बिल्कुल ही लो कर देना है, बिल्कुल भी इस बात को भूलिएगा मत, हाई फ्लेम में बिल्कुल नहीं करना है। 45 मिनट यानी कि 45 मिनट के लिए हमने स्लो फ्लेम में इस तरीके से छोड़ दिया था। अब मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ। एक टूथपिक लीजिए या फिर आप चक्कू ले सकते हो, नाइफ़। तो इस तरीके से बीचों बीच एंटर करिए। तो ये देखिए अगर टूथपिक या फिर चक्कू बिल्कुल साफ़ निकले यानी कि अंदर से बिल्कुल भी गीले चिपके नहीं हैं, अच्छे से तैयार हुआ है। फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया है। इस टाइम हम ठंडा होने के जितना छोड़ देंगे ढक के। देखिए अब ठंडा हो चुके हैं बर्तन काफ़ी हद तक, ये आप देख सकते हो साइड से भी छोड़ना शुरू हो चुके हैं। ये है एक अच्छा और परफेक्ट cake बनने का निशानी। जब साइड छोड़ने लगे इसका मतलब है cake चारों तरफ से अच्छा तैयार हुआ है। ये देखिए आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। तो साइड के जो कॉर्नर है वो इसी तरीके से ना थोड़ा सा नाइफ से कट कर लेंगे। अगर थोड़ा बहुत भी चिपका हुआ है ना तो आराम से निकल जाएंगे। तो matka cake स्पेशली इस मटके से स्पून से ही निकाल के खाए जाते हैं। तो मैं थोड़ा सा पीस करके आपको दिखा देती हूँ कि अंदर से कितना परफेक्ट बना है, जालीदार फ्लाफी cake बना है कि नहीं, ये आप देख सकते हो। और आपको यकीन नहीं होगा ये cake सच में नीचे से जला चिपका बिल्कुल भी नहीं है।
तो जालीदार बिल्कुल नरम सा सॉफ्ट सॉफ्ट सा cake बना है, बहुत टेस्टी है। इसमें बिस्किट चॉकलेट का जो टेस्ट आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं।
तो मिट्टी के बर्तन में चाय तो सभी को पसंद आते हैं क्योंकि चाय में वो सौंधापन एक मिट्टी के खुशबू आते हैं। तो आप cake भी ट्राई करेंगे ना तो देखना आप cake में भी
एक टेस्ट आएँगे, उस मिट्टी के जो फ्लेवर आएँगे वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएँगे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से बना के आप भी देखना, matka cake आपको पसंद आएँगे। तो फ्रेंड्स आज के cake की रेसिपी आपको कैसा लगा है मुझे बताइएगा कमेंट करके। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर लीजिएगा। और जाते जाते इतना ही कहूँगी, Love kitchen का नया नया रेसिपीज आप हर रोज़ देखना चाहते हो तो अभी तुरंत कर लीजिएगा Love kitchen चैनल को सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कोई रेसिपी में। Tata bye bye, take care.